Hey guys, welcome back to Discovering Nearby. I am Sanket Kashyap और आज मैं बात करने जा रहा हूं iPhone 15 Plus के बारे में। मतलब मैं आज का एक Long Term Review करूंगा क्योंकि मैं ऑलरेडी एक initial review, unboxing, initial impression जो मर्जी आप कह सकते हो, दो दिन वाला रिव्यू वो मैं कर चुका हूं ऑलरेडी। लेकिन मैं अब इसे टेस्ट करना चाहता था आपके लिए, एक Long Term Review लेकर आना चाहता था। लोग काफी मुझे डीएम भी कर रहे थे और कमेंट्स में पूछे थे कि 15 Plus का कब लाओगे यार, तो आज वो दिन आ चुका है। तो फाइनली मैं इसका रिव्यू करने जा रहा हूँ। इस बार जो है काफी ज्यादा तारीफ हो रही है 15 Plus की, मतलब 15 और 15 Plus रेगुलर की, इनकी काफी तारीफ हो रही है। 15 Pro को लोग थोड़ा क्रिटिसाइज कर रहे हैं। मेरे हिसाब से वैसे दोनों फोन अपनी अपनी जगह ठीक है, लेकिन वैसे बात उनका प्राइस हाई हो चुका है। तो खैर उसके बारे में किसी और दिन डिबेट करेंगे। आज हम 15 Plus पर ही अपनी बात को कंसंट्रेटेड रखते हैं और ये बिल्कुल एक प्रैक्टिकल रिव्यू होगा, मतलब मैं प्रैक्टिकल चीजों के बारे में बात करूंगा क्योंकि स्पेसिफिकेशन तो आप नेट पे पढ़ सकते हो। अब वैसे आप ऑलरेडी इसके बहुत सारे रिव्यूज देख चुके होंगे, लेकिन मेरा हमेशा से एक एम रहता है कि मैं आपके लिए प्रैक्टिकल रिव्यू लेके आऊं, मतलब यूजर एक्सपीरियंस करने में, मतलब फोन को एक्सपीरियंस करने में क्या क्या चीजें अच्छी लग रही है, बुरी लग रही है या कैसा एक्सपीरियंस है, मैं उसके बारे में बेसिकली बात करना चाहता हूं। जैसे कि अब लोग लाइडार की बात करते हैं कि लाइडार प्रो सीरीज में मिलता है, मतलब मेरे आईपैड प्रो में भी है और मैंने 14 Pro यूज किया है, उसमें भी लाइडार था, लेकिन मैंने उसे कभी एक्चुअलिटी में यूज ही नहीं किया जाता। अब वो ऑन पेपर लगता है, लोगों को लगता है कि हाँ यार उसके आने से काफी चीजें गजब हो जाती होगी, लेकिन मुझे नहीं लगता वो बहुत ज्यादा बड़ी चीज है लाइडार, उसके बिना भी काम चल सकता है, मतलब मुझे ऐसा लगता है। बाकी पर्सन टू पर्सन वेरी कर सकता है, लेकिन हाँ कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो हमें लगती है ओवर फोन के अंदर काफी ज्यादा यूज होंगी, लेकिन उतनी ज्यादा यूज नहीं होती। तो मैं एक एक्सपीरियंस के बारे में बात करूंगा, तो ये बिल्कुल एक प्रैक्टिकल रिव्यू होगा। और मैं पहले बता दूं, ये Video कहीं से भी स्पॉन्सर नहीं है, मुझे किसी ने भी स्पॉन्सर नहीं किया है। apple तो आपको पता है स्पॉन्सर करता ही नहीं है और किसी ने भी स्पॉन्सर नहीं किया है। ये एक ऑनेस्ट थॉट है क्योंकि ये एक टेक चैनल है तो मुझे वीडियोस बनानी पड़ती हैं टेक के बारे में, और मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए ऑनेस्टी से Video बना सकूं। और अगर आपको इस तरह के ऑनेस्ट और प्रैक्टिकल गैजेट से रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, Video को लाइक कर दो, तभी तो यार मेरा मन करेगा अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए और तभी मेरा चैनल ग्रो करेगा। तो खैर अब इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले उन लोगों की बात करते हैं जो बहुत जल्दी में है और इस फोन के बारे में जल्दी से जाना चाहते हैं, जिनके पास ज्यादा टाइम नहीं है कि ये पूरी Video देखूं, ये 10-15 मिनट की जितनी Video है कि पूरी देखूं, तो उनके लिए शॉर्ट फॉर्म में मैं इनिशियल कंक्लूजन देता हूं। तो अगर आप इस डिवाइस को कंसीडर करने का सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से एब्सोल्युटली येस है कि ये काफी बढ़िया वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करता है। इसके अंदर सिर्फ एक कमी जो आप महसूस करोगे वो करोगे कि इसकी स्क्रीन 60 हर्ट्ज है, और वो भी आप तब नोटिस करोगे जब आप 120 हर्ट्ज से स्विच कर रहे हो, और फिर भी अगर आप उसको भी यूज करना चाहो तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। मेरे हिसाब से कोई भी आप चीज मिस नहीं करोगे, एक दो दिन में आपको आदत पड़ जाएगी, क्योंकि मैं नथिंग फोन 2 भी यूज कर चुका हूँ, iPhone 14 Pro भी यूज कर चुका हूँ और अब 15 Plus यूज कर रहा हूँ, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, लेकिन हल्का फुल्का फील होगा, वो भी आप बहुत जल्दी एडजस्ट कर लोगे। तो ये फोन काफी गजब की है, स्क्रीन की क्वालिटी वही है जो आपको प्रो के अंदर देखने मिलती है। तो ओवरऑल ये बहुत ही बढ़िया फोन है, आप इसे खरीद सकते हैं। और 15 और 15 Plus में मैं आपको कहूंगा कि 15 Plus को आपको चूज करना चाहिए क्योंकि इसके अंदर आपको बेटर बैटरी बैकअप मिलेगा, साथ ही साथ बड़ी स्क्रीन मिलेगी जो काफी अच्छी लगती है। बाकी अगर आप एक गर्ल हो या आप एक छोटा फोन प्रेफर करते हो तो आप 15 के लिए भी जा सकते हो। अभी से आपका मन करके इसे खरीदने का तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाके खरीद लो ताकि आपको बेस्ट मिल सके, मेरे चैनल प्रमोट हो सके, क्योंकि जैसे मैंने बताया अनस्पॉन्सर्ड Video है ना, तो मेरा फायदा तभी होगा अगर आप उस दिए गए लिंक से जाके खरीदोगे। तो अब इसके बारे में डिटेल में बात करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जब भी मैं फोन लेता हूं या जब भी मैं किसी फोन का रिव्यू करता हूं तो कुछ कैटेगरी के बेसिस पे करता हूं। जैसे सबसे पहले मैं बात करता हूं उसके डिजाइन के बारे में, और उसकी build quality के बारे में, क्योंकि जैसे आप फोन लोगे यही चीज तो आपको मैटर करेंगे ना, वो दिखने में अच्छा होना चाहिए, उसकी build quality अच्छा होना चाहिए, तभी तो ज्यादा टाइम के लिए चलेगा। फिर लोग आजकल मेजरली लेते हैं, हम बात करेंगे उसके कैमरास के बारे में, फिर स्क्रीन के बारे में, क्योंकि ज्यादातर लोग उसे ही घूरते रहते हैं ना। उसके बाद परफॉर्मेंस के बारे में, क्योंकि वो भी बहुत मैटर करती है। अगर आप बहुत लॉन्ग रन के लिए फोन यूज करना चाहते हो और इतना महंगा फोन ले रहे हो तो आप शायद तीन चार साल चलाने का भी सोचोगे। उसके बाद करेंगे battery लाइफ के बारे में, क्योंकि battery लाइफ तो अच्छी होनी चाहिए यार, वरना battery जल्दी खत्म हो जाएगी तो फोन का क्या फायदा। फिर कुछ एडिशनल Features के जो आपको इसके अंदर बहुत ज्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं, तो हम इन सब के बारे में आज बात करेंगे। तो सबसे पहले इसके अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस की बात करेंगे। तो इसका अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस वैसे तो पहले जैसा ही है, लेकिन इसके अंदर दो गुड न्यूज आपको देखने को मिलेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको USB C to C cable देखने को मिलेगी, जिसका मतलब है 15 के अंदर जैसे यूएसबी सी पोर्ट आने लग गया है तो आपको ये एक ही केबल में सारा काम चल जाएगा। तो ये बहुत गजब की चीज लगी। साथ ही साथ वो केबल ब्रेडेड है तो वो काफी ड्यूरेबल है। तो जो उनकी पुरानी केबल्स थी उसमें सबसे ज्यादा दिक्कत यही थी कि वो बहुत जल्दी टूटती थी। तो ये दो गुड न्यूज तो आपको देखने के लिए मिलेगी। अब आप उसे गुड न्यूज कह लीजिए, आपके एंड्रॉइड में पहले से है। अब वो एक बड़ी चीज क्यों बन जाती है उसके बारे में मैं आगे बात करूंगा। फिलहाल जल्दी से रिव्यू को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिजाइन के। अगर आप दूर से देखोगे तो आपको लगेगा कि यार ये डिजाइन वैसा ही है जैसे पहले था, लेकिन इस बार मुझे काफी बढ़िया महसूस हुआ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये बहुत ज्यादा जो हाथ में फील है लेके बहुत गजब का है, बहुत ही कंफर्टेबल फोन है यार। मतलब इतना बड़ा फोन इतना कंफर्टेबल मैंने महसूस नहीं किया, क्योंकि इसकी जो एजेस है उन्होंने कर्व कर दिया है, जिसकी वजह से हाथ में पकड़ने का एक्सपीरियंस और हाथ के अंदर काफी कंफर्टेबल महसूस होता है। साथ ही साथ इसके अंदर इन्होंने पिछली बार के प्रो में थी वो मैट फिनिश दे दी है, जिसकी वजह से ओवरऑल ये फोन का डिजाइन काफी गजब लगता है। मतलब अगर आप 14 Plus को और 15 Plus को हाथ में पकड़ोगे ना तो बहुत जमीन आसमान का फर्क आप महसूस करोगे जो इनका एक्सपीरियंस है। पहले जब नथिंग ने कर्व देने की कोशिश करी थी बैक में तो वो इतना बढ़िया नहीं लग रहा था, क्योंकि वो स्लिपरी सा फोन है, मैंने उसे यूज किया और मैं इनिशियली सोच रहा था कि यार नथिंग ने apple से पहले डिजाइन चेंजेस कर दिया, लेकिन ऐसा नहीं है। नथिंग वाला इतनी कोई गजब की चीज नहीं है, ये काफी गजब की चीज है। मतलब मुझे काफी बढ़िया लगा, हाथ में पकड़ने में काफी ज्यादा कंफर्टेबल है, आपको लिटरली इसको यूज करने में मजा आएगा। तो डिजाइन में मैं इसे टेन आउट ऑफ टेन देना चाहूंगा। सिर्फ और सिर्फ डिजाइन में अगर कुछ कमी मुझे लगी तो वो है कि इनके कलर्स थोड़े से फीके कर दिए गए हैं। मैं चाह थोड़े डार्क से कलर दे सकते थे ये, और एक बार व्हाइट भी नहीं रखा है, तो ये पर्सनल प्रेफरेंस है। लेकिन ओवरऑल ये मैं जैसे बताया डिजाइन को मैं टेन आउट ऑफ टेन देना चाहूंगा, क्योंकि आप केसेस यूज करके कोई भी कलर का कलर ले सकते हो। केस के रिगार्डिंग मैं ऑलरेडी एक Video बना चुका हूं, तो वो एक बार चेक कर लेना ताकि आपको पता जाए कि बेस्ट केसेस कौन से हैं iPhone 15 के लिए, लोग क्योंकि उसकी भी डिमांड कर रहे थे। साथ साथ अगर आप मुझसे पूछो कि सबसे बेटर कलर कौन सा है इसके अंदर, तो देखिए ब्लैक कलर सबसे बेटर लगेगा आपको अगर आप ऑन camera देखोगे, लेकिन वो मुझे कहीं ना कहीं लगता है अगर आप उस पर केस वेस चढ़ाओगे तो उस पर केस सारे सूट नहीं करते और वो इतनी गजब की iPhone वाली फील नहीं देता। मैं अगर एक लड़की होता तो पिंक उठा लेता, पिंक भी काफी सुंदर कलर है। बाकी अब मैं लड़का हूँ ब्लू ले लिया। बाकी कलर में जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते, कोई भी कलर आप ले सकते हो जो आपको सुंदर लगे। मेरे हिसाब से सारे कलर्स काफी बढ़िया हैं। अब बात कर लेते हैं इसकी build quality की। तो जैसा आपको पता है कि apple जैसे iPhone 12 आया उसके बाद से सिरेमिक शील्ड यूज कर रहा है, जो कि काफी बढ़िया आपको प्रोटेक्शन देता है। तो ये इसमें बहुत गजब की चीज है कि ये बहुत ड्यूरेबल है। और इन्होंने जो build quality का मटेरियल यूज किया है उसमें सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसके अंदर आपको स्क्रैचेस देखने के लिए बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। 15 Pro में, 15 Pro Max में, 14 Pro में देखने को मिल सकते हैं, इसमें नहीं। एक तो उनका क्योंकि कलर बहुत बढ़िया है, मतलब लाइट सा कलर, तो स्क्रैचेस वैसे भी नहीं दिखते, लेकिन जो build quality इस बार है वो काफी गजब की लगी। ये मुझे बहुत ही इंप्रेसिव चीज लगी कि इसका जो build quality और डिजाइन है ना वो बहुत बढ़िया है। टेन आउट ऑफ टेन है भाई मेरी तरफ से, तो बाकी पर्सनल प्रेफरेंस है।
और डिजाइन और build quality में एक खासियत इसकी ये भी है कि इसके अंदर आपको I P sixty eight rating देखने को मिलती है, तो अगर एक्सीडेंटली आप वाटर में पानी में से गिरा दोगे तो कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं आपको कहूंगा ऐसा ट्राई मत करना, जान के मत पानी में गीला वीला करना इसे ज्यादा, क्योंकि अगर गलती से खराब हो गया तो उसमें आपको वारंटी क्लेम नहीं मिलेगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं जिसके लिए सबसे ज्यादा लोग Video देख रहे हैं, that is cameras के बारे में। तो इसके कैमरास भाई सुपर्ब हैं। अब ये मुझे बहुत बड़ा अपग्रेड लगा 14 Plus से। देखिए अगर साइड बाय साइड के 14 Plus के और 15 Plus के सैंपल्स को कंपेयर करूंगा तो आपको बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को तो नहीं मिलेगा, ये तो टू बी ऑनेस्ट सच है। और फ्रंट कैमरा तो ऑलमोस्ट सेम सा है, लेकिन जो चीज इसके अंदर अच्छी है कि एक तो इसके अंदर फोर पॉइंट एट मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, जिसकी वजह से आपके फोटो का रेजोल्यूशन बढ़ जाता है, और एच I F max का मोड आपको देखने मिलेगा, जिसके अंदर आप एडिट वेडिट करोगे फोटो के तो पिक्सल्स नहीं फटेंगे, मतलब काफी बढ़िया इमेज क्वालिटी है अगर आप जूम वगैरह करना चाहो। साथ ही साथ इसके अंदर आपको टेलीफोटो लेंस की फैसिलिटी देखने मिलेगी, क्योंकि इसके अंदर ऑप्टिकल जूम कर सकते हो जो कि सेंसर क्रॉप जूम है, तो ये काफी गजब की चीज है। अब लोग कहेंगे भाई सेंसर क्रॉप कर लिया 48 मेगापिक्सल से तो क्वालिटी गिर गई ये वो, लेकिन याद रखना किसी भी फोन में अगर टेलीफोटो लेंस दिया जाता है तो उसका रेजोल्यूशन मेन लेंस से काफी कम होता है। मतलब अगर किसी भी फोन में सपोज अगर एंड्रॉइड का भी ले लीजिए 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है तो जो उसका पोर्ट्रेट का कैमरा होगा वो 16 मेगापिक्सल होगा या 12 मेगापिक्सल होगा। तो ये काफी गजब की चीज लगी उसके अंदर। बाकी सब जैसे पहले की तरह है भाई, फोर के सिक्सटी एफ पी एस में ले सकता है और एक्शन मोड वगैरह, मतलब काफी सारे कुछ आप जान ही चुके होंगे। तो खैर इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करते, मैं आपको इसके कैमरा सैंपल्स दिखा देता हूँ। तो आपने इसके कैमरा सैंपल्स देख लिया, आपने देखा होगा कि क्या गजब की क्वालिटी है इसकी। और मैं इसका एक सेपरेट कैमरा टेस्ट भी पोस्ट कर चुका हूं, वो आप एक बार चेक कर लेना डिटेल में इसकी कैमरा क्वालिटी जानने के लिए, माइक वगैरह की क्वालिटी जानने के लिए, वहां पर आपको सब डिटेल्स मिल जाएगी। और मैं इसे कंपेयर भी कर चुका हूं 13, 14 Plus वगैरह से, तो वो भी एक बार वीडियोस देख लेना ताकि आपको पता चले क्या क्या इंप्रूवमेंट्स हैं। तो हम बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट कैटेगरी की तरफ, that is screen. अब स्क्रीन का जैसे मैंने इनिशियली बता दिया था कि इसके अंदर आपको 60 हर्ट्ज देखने मिलेगी, तो ये थोड़ी सी दिक्कत है। और इसके डिस्प्ले में एक ड्रॉबैक ये भी लगा सकते हो कि इसके अंदर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को नहीं मिलता, जो कि आज के टाइम में एंड्रॉइड में तो बहुत ज्यादा कॉमन है। लेकिन अगर मैं बात करूं 15 Pro में भी जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आता है, मेरे को कुछ खास नहीं लगता। इसके अलावा सब कुछ बढ़िया है। सबसे पहले तो जो इसकी ब्राइटनेस है वो 2000 निट्स है, तो आप आउटडोर में यूज करोगे तो आपको बहुत मजा आएगा। कलर्स की क्वालिटी बहुत गजब की है और apple की स्क्रीन हमेशा से बढ़िया होती है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। तो ये चीज इसके अंदर बहुत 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 गजब है। स्क्रीन इसकी बहुत बढ़िया है और इसके अंदर सबसे बढ़िया चीज वेलकम एडिशन है, that is dynamic island. Notch के मुकाबले ये काफी फ्यूचरिस्टिक है क्योंकि इसके अंदर आप काफी टास्क कर सकते हो, नॉच के अंदर ऐसा कुछ नहीं कर सकते थे। और ये काफी कूल सी भी लगने लग गया है जितना जितना मैं यूज कर रहा हूँ। मतलब 14 प्रो मैंने यूज की थी और 15 प्लस पे मुझे इसलिए मजा आ रहा है क्योंकि इसका स्क्रीन साइज बड़ा है, तो काफी गजब की चीज मुझे लग रही है। तो ये इसके अंदर बहुत बढ़िया चीज है और ये मेरे हिसाब से इसकी स्क्रीन में आपको कोई भी कंप्लेंट नहीं आएगी। बड़ी स्क्रीन है, आप इसके अंदर बहुत बढ़िया से मीडिया एंजॉय कर सकते हो और साथ ही साथ आप इसके अंदर बहुत बढ़िया गेमिंग कर सकते हो क्योंकि इसकी स्क्रीन तो बड़ी बढ़त है, साथ साथ इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। तो इसके अंदर आपको ए सिक्सटीन बायोनिक चिप देखने को मिलती है जो कि लास्ट 14 प्रो में थी। अब ये बहुत बढ़िया चिप है, परफॉर्मेंस में किसी भी तरह का लैग आपको देखने मिलेगा, कोई भी गेम प्ले कर लीजिए। अब ऑब्वियसली बात है वो 15 प्रो में जो उन्होंने फैसिलिटी दिया है वो तो नहीं, लेकिन ऑब्वियसली बात है पबजी पबजी कुछ भी खेलना चाहो कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी, चाहे वीडियो वीडियो एडिटिंग करना चाहो कोई भी दिक्कत नहीं है। परफॉर्मेंस इसकी गजब की है, चाहे कोई भी आप टास्क करोगे उसमें कोई दो राय नहीं है। apple अपना मशहूर है परफॉर्मेंस को लेकर, साथ ही साथ ये काफी ज्यादा लंबे टाइम तक आपको डेट्स देते हैं। तो आज से 3 4 5 साल तक भी आप इसे चलाओगे तो कहीं भी परफॉर्मेंस को लेकर दिक्कत तो नहीं आएगी। और परफॉर्मेंस में इसके चार चांद लगाते हैं iOS 17। iOS 17 के बहुत सारे फीचर्स बहुत गजब की है, लाइक एयर ड्रॉप वगैरह उसने बहुत चीजें इंप्रूव कर दी हैं, तो इसे यूज करने में एक्सपीरियंस आपका काफी गजब का आएगा। गेमिंग में आपको इसका मजा आएगा जैसे मैंने बताया क्योंकि इसकी स्क्रीन बहुत बढ़िया है, हाथ में बहुत कंफर्टेबल है। साथ साथ इसके अंदर एक और चीज बढ़िया है, दैट इज इसकी बैटरी लाइफ। अब इसकी बैटरी लाइफ नो डाउट सारे ही सारे iPhone लाइनअप में सबसे बढ़िया होगी, इवन मेरे हिसाब से 15 pro max से भी बढ़िया होगी, क्योंकि इसके अंदर जैसे रिफ्रेश रेट थोड़ा 60 हर्ट्ज पे रहता है तो उसका इफेक्ट पड़ता है, लेकिन ओवरऑल इसकी बैटरी लाइफ बहुत गजब की है। अगर आप एक मॉडरेट यूजर हो तो आप एक दिन आराम से निकाल जाओगे, आपको किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। तो वो आपके यूसेज पे डिपेंड करता है, अगर आप वीडियो एडिटिंग वगैरह करने लग गए, गेमिंग बहुत ज्यादा करने लग गए तो एक क्या आधे दिन में भी आप खत्म कर दोगे, लेकिन ओवरऑल इसके अंदर काफी बढ़िया बैटरी लाइफ को देखने मिलेगी। अब बात कर लेते हैं कुछ एडिशनल फीचर्स के बारे में। सबसे पहले जो सबसे वेलकम एडिशन है इसके अंदर, दैट इज इसके अंदर आपको यूएसबी सी देखने मिलेगी। अब कुछ एंड्रॉइड यूजर ये कह रहे हैं भाई यूएसबी सी से क्या फर्क पड़ता है, यूएसबी सी एंड्रॉइड में मिलती है, ये वो फलाना ढिमकाना इतनी चीजें बोलेंगे, लेकिन भाई देखो apple के अंदर यूएसबी सी आना बहुत गजब की चीज है, क्योंकि देखो थार 2 डोर आती है, अब थार अगर 5 डोर आ जाएगी तो आपको मजा आएगा ना कि यार 5 डोर आ गई, क्योंकि कुछ लोग उसको भी एक नेगेटिव मानते हैं ना, काश 5 डोर होते हम ले लेते। अब ये कोई तुक तो नहीं बनेगा ना कि यार ऑल्टो 5 डोर पहले से आती है तो ऑल्टो बेटर हो गया क्या थार से, ऐसा नहीं। तो apple के अंदर यूएसबी सी आना काफी गजब की चीज है। अब उससे क्या क्या फर्क पड़ता है, उससे सिर्फ ये फर्क नहीं पड़ता कि आपको सिर्फ एक ही केबल कैरी करनी पड़ेगी। अब इसके साथ साथ आप एक्सटर्नल डिवाइस यूज कर सकते हो, लाइक एसएसडी यूज करना चाहो। ऑब्वियसली बात है इसकी ट्रांसफर स्पीड उतनी ज्यादा तो नहीं जितनी 15 pro max की है, लेकिन फिर भी आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी, आपको एक्स्ट्रा एसेसरीज खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये एक बहुत बड़ी चीज है। और जैसे मैंने बताया उसकी केबल की क्वालिटी बढ़िया है, तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट है इसके साथ। साथ ही साथ इसके अंदर आपको डायनामिक आइलैंड देखने को मिलता है। तो जैसे मैंने शुरुआत में बताया था डायनामिक आइलैंड काफी सारे पर्पस सॉल्व करता है। अब वो उसके लिए आपको या तो 14 प्रो लेना पड़ता था, तो 15 रेगुलर सीरीज में आ रहा है और फ्यूचर में भी यही आएगा। तो ये एक एडवांटेज है। इसके साथ इसके अंदर बहुत ज्यादा एडिशनल फीचर्स और भी हैं, लाइक सैटेलाइट कनेक्टिविटी है, क्रैश डिटेक्शन है, I P sixty eight rated है, मतलब वाटर प्रूफ है ये, तो काफी बढ़िया चीजें हैं। तो ये सब बहुत गजब की चीजें हैं, उन सब के बारे में मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है, वहां से जाके आप चेक कर लेना, क्योंकि उनके बारे में और बताऊंगा तो यार Video पहले ही बहुत लंबी हो चुकी है और लंबी हो जाएगी। अब कुछ लोग कंफ्यूज हैं 14 Pro को लेके और 15 Plus को लेके। तो देखो 14 Pro में से 15 Plus में से मुझे चूज करना मिलेगा तो मैं 15 Plus को चूज करूंगा, क्योंकि एक तो उसका इन हैंड एक्सपीरियंस काफी बढ़िया है, कैमरा ऑलमोस्ट सेम है और साथ में उसमें यूएसबी सी देखने को मिलता है। उसके अंदर एक बेनिफिट ये मिलता है कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि इसके अंदर ड्रॉबैक है। साथ ही साथ उसके अंदर आपको रिफ्रेश ज्यादा देखने को मिलेगा। तो मैं उनको ट्रेड ऑफ कर सकता हूँ, क्योंकि यूएसबी सी जैसे मेरे लिए काफी मैटर करती है और उसकी कैमरा क्वालिटी वगैरह, तो मेरे हिसाब से ये उससे बेटर है। और इसका स्क्रीन साइज भी 14 Pro से बड़ा है। 14 Pro Max और अगर इसे कंपेयर करूं तो देखो 14 Pro Max थोड़ा सा बेटर हो सकता है, लेकिन उसका आपको थोड़ा apple तो एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, लेकिन उसका वेट मैनेजमेंट इतना अच्छा नहीं है, हाथ के अंदर इतना अच्छा कंफर्टेबल नहीं है। बाकी अगर आप 14 Pro Max ले लोगे तो वो काफी बढ़िया है, नो डाउट आपको उसके अंदर कुछ ज्यादा फीचर्स देखने को तो मिलेंगे ही, प्रोरेस वगैरह। तो परसेंट टू परसेंट डिफरेंशिएट करता है ओपिनियन, लेकिन मेरे हिसाब से 15 Plus अगर आप उनके बजाय 14 Pro को छोड़ के 15 Plus ले लोगे तो बहुत बढ़िया डिसीजन ये होगा आपका। तो खैर ये था इसके बारे में। तो अगर आपका अब मन कर गया है इसे खरीदने के लिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाके खरीद लो यार, ताकि आपको बेस्ट में मिल सके, मेरे चैनल प्रमोट हो सके। Apple से रिलेटेड और बाकी सब फोनों से इसका कंपैरिजन वगैरह मैं कर चुका हूं, तो वो वीडियो एक बार चेक कर लेना। आपका अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हो, मेरी इंस्टाग्राम आईडी मुझे डीएम कर सकते हो, और वहां पे डीएम करोगे तो फॉलो भी कर लो यार, किसका वेट कर रहे हो, तभी तो मैं वहां पे भी करूंगा। तो होप आपको ये Video अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये Video अच्छी लगी और इस तरह कंटेंट आपको देखना पसंद है तो इस Video को लाइक करते जरूर जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं और Video डालूं तो आपको पता चल जाए कि मेरी एक अच्छी सी Video यूट्यूब पे आ चुकी है। तो फिर मिलते हैं अगली Video में, till then stay safe, bye bye.